नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 35 वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है। वर्तमान समय में ये अपना कार्य कर रहे हैं, व्यापार कर रहे हैं, आगे के जीवन के बारे में जानना चाहते हैं, सफलता के बारे में जानना चाहते हैं, प्रगति के बारे में जानना चाहते हैं, हथेली पर क्या अच्छी खराब अवस्था बनी है, इस महत्वपूर्ण विषय पर जानना है तो आप बिल्कुल चिंता ना करें। आपके क्वेश्चंस को अपने गहराई पूर्वक सुन लिया, बताने का कोशिश करूंगा। उसके पहले एक महत्वपूर्ण बात, हाथ बहुत जबरदस्त है, बहुत कमाल की हथेली है। ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में बड़ी सफलता को प्राप्त करते हैं, बड़ी तरक्की को प्राप्त करते हैं। ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में अपने दम पर करोड़ों अरबों कमाते हैं, इस बात की गारंटी है। तो किस प्रकार के हैं वो चिन्ह, कैसे हैं वो चिन्ह, आज के वीडियो के माध्यम से आपको मैं दिखाने का और समझाने का कोशिश करता हूं। तो अगर मैं पॉजिटिव चीज़ की बात कर लूं तो एक चमत्कारी रूप से दिख रही है ये भाग्य रेखा, बहुत ज़बरदस्त जीवन के अंतिम समय तक। तो अगर किसी व्यक्ति के हाथ पर इतनी ज़बरदस्त भाग्य रेखा हो तो फिर जीवन में कहाँ परेशानी, फिर जीवन में कहाँ परेशानी, कहाँ तनाव। आगे भी एक चमत्कारी बुद्ध रेखा, ये बुद्ध रेखा बिल्कुल सामान्य नहीं है, क्योंकि भाग्य रेखा के जितनी ताकतवर ये बुद्ध रेखा है, और अगर किसी व्यक्ति के हाथ पर भाग्य रेखा जितनी विजिबल और ताकतवर बुद्ध रेखा हो तो ये इंडिकेट करती है कि जातक के जीवन में करोड़ों करोड़ों आते पैसे की बरसात होती है। और केवल एक ही बुद्ध रेखा बन के रुक नहीं गई, यहाँ से एक और बुद्ध रेखा है बहुत ज़बरदस्त। तो ऐसे व्यक्ति सौ करोड़ तक अपने जीवन में कमा सकते हैं, ऐसे व्यक्ति सौ करोड़ के मालिक बन सकते हैं, क्योंकि हाथ पर ना गजब के चिन्ह दिख रहे हैं मुझे। यहां से देखो एक money triangle, क्या बात है, बेहतरीन। अगर आगे मैं विचार कर लूं तो यहां पर से बना एक जबरदस्त स्क्वायर, क्या बात है, अद्वितीय आला दर्जे का स्क्वायर साइन। आगे अगर आप देखेंगे तो ये एक सूर्य रेखा, आगे भी एक जबरदस्त सूर्य रेखा, और इस सूर्य रेखा पर अंतर्राष्ट्रीय ख्याति देने वाला फिश साइन। ये फिश साइन भी बिल्कुल सामान्य नहीं है, ये भी आला दर्जे का अद्वितीय फिश साइन है, बेहतरीन बेहतरीन। यहाँ से भी देखिए बेहतरीन फिश साइन, यहाँ पर से भी एक बहुत बढ़िया ट्रायंगल, ये ट्रायंगल भी जातक को धनवान बनाता है, धन लाभ कराता है। जीवन पर इस केस में बहुत ज़्यादा पैसे आते हैं। यहाँ से भी दिख रही है एक बहुत बढ़िया सूर्य रेखा। तो सूर्य रेखा जिस प्रकार है, बुद्ध रेखा जिस प्रकार है, ऐसे व्यक्ति करोड़ों अरबों के मालिक बनते हैं, इस बात में कोई संदेह नहीं है। तो यह अद्वितीय आला दर्जे का चिन्ह आपको बहुत धनवान बनाता है।
इसके बाद ये देखिए बुद्ध रेखा कितनी शानदार है, बहुत ज़बरदस्त बुद्ध, सॉरी ये एक बुद्ध रेखा का ब्रांच है जो चंद्रमा पर गया है, ये बेहतरीन शानदार है, ये विदेशी धरती धन लाभ, विदेश से करोड़ों आते इस बात का परिचय कराता है और आपका यात्रा विदेश में जरूर होगा। यहाँ से भी एक दिख रही है चंद्रमा पर ये लाइंस, ये भी जातक के जीवन में धन लाभ को बताती है, धन लाभ कराती है। ये भी बुद्ध पे खड़ी रेखा है, दिमाग बहुत तेज है, इस केस में जातक का दिमाग बहुत तेजी के साथ कार्य करता है। सारे ही प्लैनेट्स अच्छे कंडीशंस में, राज्यों कारक हथेली कंफर्टेबल लाइफ रहती है। जीवन रेखा पर भी प्रगति की रेखा में कोई कमी नहीं है, जीवन में प्रोग्रेस तरक्की ये हंड्रेड परसेंट होती है, लाइफ एकदम स्मूथ बीतता है, स्मूथनेस में कोई कमी नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। तो गजब का चिन्ह है आपके हाथ पर, ये गजब का चिन्ह है, इस ऐसा चिन्ह बहुत कम लोगों के हथेली पर दिखता है। तो पॉजिटिविटी आला दर्जे की है, पॉजिटिविटी बढ़ बढ़ के है। अब हम बात करेंगे थोड़ी नेगेटिविटी पर, क्योंकि नेगेटिविटी हाथ पर रहती है, उसका समय रहते हुए उपाय भी कर लेना चाहिए ताकि आपको उसके रिगार्डिंग विशेषकर समस्याओं का सामना ना करना पड़े। तो अब नेगेटिविटी क्या है वो देख लीजिए आप। अगर आप प्रॉपरली नेगेटिव चीज़ देखेंगे तो जीवन रेखा पर ये लाइंस आपको बहुत दिखेगा। तो ये लाइंस हो गई सबसे बड़ी नेगेटिव, ये विपरीत परिस्थिति की रेखा हो गई। मतलब जातक के जीवन में हर चीज़ है लेकिन कोई ना कोई इनको परेशानी आता है, तनाव आता है। अगर आप भाग्य रेखा पर विचार करेंगे तो ये भाग्य रेखा लगभग चाहे तैंतीस के बाद स्टॉप हो गई, थर्टी थ्री ईयर्स के बाद इस भाग्य रेखा में धूमिल अवस्था थर्टी सेवन ईयर्स तक है। अब यहाँ पर थर्टी सेवन के बाद ये भाग्य रेखा फिर बेहतर है, फिर तो इतना पैसा आएगा कि रख नहीं पाएंगे। अब सैंतीस वर्ष तक जीवन कैसे चले, क्योंकि राहु रेखा भी है, विपरीत परिस्थिति का योग भी है और भाग्य रेखा में भी कमी है। तो ये सैंतीसवें वर्ष की आयु तक आपने जीवन को आप कैसे बिताएंगे सही तरीके से, ये एक महत्वपूर्ण सवाल हो जा रहा है, ये एक बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण सवाल हो जा रहा है। तो इसके लिए मैं आपको उपाय दूंगा, वो करना बहुत ज़रूरी है। अगर वो उपाय आपने नहीं किया तो फिर थोड़ा समस्याजनक बात जरूर रहेगी, तो इसका आप रेमेडी कर ले, बेहतर रहेगा आपके लिए। अगर मैं आगे विचार कर लूँ और क्या चीज़ें हैं, तो ये दो चीज़ें हैं जो कि बहुत बेहतरीन नेगेटिविटी है, जो आपको तनाव दे सकती है, परेशान कर सकती है, नो डाउट। अगर मैं आगे विचार कर लूँ और क्या चीज़ें, तो बृहस्पति भी दबाव में है, तो पारिवारिक द्वंद्व और दुविधाओं के शिकार रहेंगे आप, पारिवारिक समस्याएं चलेंगी। और जब भाग्य रेखा का साथ ना हो, विपरीत परिस्थिति के योग बन जाए, तो जीवन पर पारिवारिक तनाव भी उत्पन्न हो जाता है। पारिवारिक तनाव भी जातक को झेलना पड़ता है, तो वो कुछ तनाव आपको जरूर झेलना पड़ सकता है। तो इसके लिए आप बेहतर मैं आपको उपाय सजेस्ट कर दूंगा, रेमेडी सजेस्ट कर दूंगा, जिसके बाद आप ज़्यादा ज़्यादा रिलैक्स्ड महसूस करेंगे, नो डाउट। चलिए ये तो हो गई बात, ये हो गई महत्वपूर्ण बात। अब आगे विचार कर लेते हैं और क्या चीज़ें आपके हाथ पर बनी है और कैसी चीज़ें आपके हाथ पर है।
तो अगर आप और चीज़ों को देखना चाहेंगे, समझना चाहेंगे तो और चीज़ों में आप ये देखिए, अब कोई खास नेगेटिविटी आपके हाथ पर है नहीं। ये दो नेगेटिविटी मेजर थी जिसने आपको तनाव दिया और जिसका रेमेडी बहुत जल्दी किया जाएगा और आप इसके बाद ज़्यादा बेहतर महसूस करेंगे, आप ज़िंदगी पर ज़्यादा सफल भी महसूस करेंगे, नो डाउट। चलिए ये तो हो गई बात। अब अगर मैं आगे विचार कर लूँ, अब जीवन रेखा से आगे की लाइफ को अपन क्लियर करेंगे तो ये हो गई माइंड रेखा, ये लाइफ लाइन हाईली इंडिपेंडेंट है, यहाँ से कुछ प्रोग्रेस लाइन जीवन पर तरक्की को बताती है, यहाँ से दबाव स्ट्रगल्स, जीवन के प्रारंभिक समय में कोई ना कोई परेशानी आती है इस केस में। तो प्रारंभिक समय में जो परेशानी आती है वो इस प्रकार से रहती है कि विशेषकर पढ़ाई लिखाई में इंटरेस्ट कम होता है, तो पढ़ाई लिखाई के ज़्यादा ये क्लोज नहीं होते, आप व्यापार में ही अपनी संलिप्तता को दिखाते हैं, चूँकि व्यापार की रेखा बड़ी अच्छी थी हाथ पर, तो ये थोड़ा प्रॉब्लमेटिक था। लेकिन हाँ, प्रोग्रेस लाइन शुरू में रहने के बाद ये एक बेनिफिट भी होता है कि व्यक्ति अगर गरीब परिवार में भी जन्म लिया होता है तो इनके जन्म के बाद वो परिवार गरीब नहीं रह जाता है, क्योंकि ये भाग्यशाली है और इनके भाग्य के आधार पर, इनके भाग्य के दम से इनके पिताजी भी बहुत राइज करते हैं। तो वो वाली चीज़ें आपके जीवन में ज़रूर घटित हुई होगी, वो वाली चीज़ें आप ज़रूर फेस कर रहे होंगे कि आपके आपके घर में आने के बाद आपके घर में तरक्की हुई होगी। अभी तो आपके पैंतीस वर्ष की आयु एक लंबा सदक, एक लंबा समय निकल गया, लेकिन हाँ बेहतर तरक्की का सामना करना पड़ा होगा आपके जन्म के बाद। ये चीज़ मैं आपके तले के माध्यम से देख पा रहा हूँ। अगर आगे देख लो तो आप भी इंडिपेंडेंट बीस वर्ष में हो ही गए, एक बाईस वर्ष में तरक्की का योग थे, एक चौबीस में थे, एक छब्बीस में थे, एक लगभग तीस में थे, एक बत्तीस में थे, फिर एक लगभग तैंतीस में थे। तैंतीस से ही थोड़ी थोड़ी विपरीत परिस्थिति के योग बने, मतलब जीवन पर तैंतीस के बाद ही कुछ कुछ समस्याएं आई हैं। और ये लगभग आपके इस जीवन रेखा के हिसाब से मैं बात करूँ तो फोर्टी ईयर्स तक चल रही है, लेकिन उसके बाद फिर बुम तरक्की है फोर्टी ईयर्स से जीवन में, और जीवन रेखा भी अच्छी है। जीवन रेखा सिक्सटी एट तक आके रुक गई है, लेकिन हाँ उसके बाद ये भी एक रेखा है जो कि संभवतः जीवन रेखा का कार्य कर सकती है, चूंकि ये रेखा मिल जाएगी तो कर लेगी, लेकिन सिक्सटी एट तक तो जीवन रेखा बढ़िया दिख रही है मुझे। और जीवन रेखा को लेके कोई खास टिप्पणी किया भी नहीं जाता, ये बेकार की बातें हैं। चलिए ये तो हो गई बात, लेकिन हाँ जीवन रेखा आपकी लंबी ही है, कोई छोटी जीवन रेखा तो है नहीं। अब अगर मैं आगे विचार कर लूँ तो ये मंगल रेखा भी बड़ी अच्छी है, तो कहीं ना कहीं बचाव कराती है, लग्जूरियस लाइफ के प्रॉपर योग बने हैं, ये तो रहेगा आपका। थोड़ा स्ट्रेस है, समान स्ट्रेस होता है, बट मनी मैनेजमेंट की रेखा बड़ी शानदार है, पैसे जीवन में आते ही है। शुक्र प्रबल है तो कंफर्टेबल लाइफ रहेगी। थोड़े बहुत टेंशन के लाइन है, थोड़ा टेंशन लेते हैं तो टेंशन कम लिया करिए, टेंशन ज़्यादा ही लेते हैं तो ना ही लिया करें तो बेहतर है जीवन पर, टेंशन लेने से क्या ही होता है। तो चिंता से चतुराई घटे तो चिंता बिल्कुल ना करें आप। शुक्र मंगल प्रबल है तो कंफर्टेबल लाइफ रहेगी और गजब का थंब है, स्ट्रांग इच्छा शक्ति है, युवा आकृति जही भी सपोर्ट चाहिए मिल जाएगा, डिजायर्स के अच्छे लाने तो बड़े महत्वाकांक्षी। और ये समझदारी के लोग काफ़ी अच्छी समझदार है, फिंगर पर करी रेखा इंडिकेट कर रही है, दिल के बड़े अच्छे व्यक्ति है, दिल में कोई किंतु परंतु नहीं, अटेंड करे अच्छी धार्मिक आस्था। सैटर्न फिंगर लंबी है तो मेहनती, सूर्य फिंगर हिम्मत को बता रहा है, बुध फिंगर फर्स्ट फैलेंस तक है, तो कम्युनिकेशन स्किल वाइज भी बहुत प्रबल है। अगर आगे देख लो तो यहाँ से दबाव है तो इसका रेमेडी आपको मिल जाएगा। बाकी ये परोपकारी रेखा है, सबके लिए करना चाहते हैं। माइंड रेखा अच्छी है, दिमाग के तेज है, हृदय रेखा पर समान भावुकता, भावुक तो है तो भावुकता पर नियंत्रण रखना है। बाकी विष्णु योग का फॉर्मेशन रूटीन को फॉलो करते हैं। बैलेंस अच्छा, दिल दिमाग के तंदुरुस्त है, यहाँ से दबाव है तो काफी मेहनती। जीवन के अंतिम समय तक भाग्य रेखा है तो भाग्य का साथ और विकास तो मिलेगा। थोड़ा डिस्टर्ब शुक्र वाला है, मूड स्विंग होता है कभी कभार। लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छा है, समझदार है। ये एक गजब की सूर्य रेखा यहाँ से भी दिख रही है बेहतरीन। यहाँ से एक ट्रायंगल प्रॉपर्टी का सुख मिलेगा और छत्तीस वर्ष के बाद विशेष भाग्योदय। यहाँ से भी एक स्क्वायर है, क्या बात है, क्योंकि लगभग छत्तीसवें वर्ष के बाद ही भाग्य रेखा आपकी बहुत बेहतर है, बहुत बेहतर है। यहाँ पर एक ट्रायंगल भी है बहुत ज़बरदस्त। बुद्ध पे करी रेखा है, दिमाग तेज है, सन मरकरी अच्छी है तो बुद्धि वेग से कार्य करते हैं। दोनों मंगल बढ़िया एनर्जेटिक है, एनर्जी पराक्रम समर्पण बेहतरीन दिख रहा है मुझे। और ये बुद्ध रेखा तो बिल्कुल सामान्य नहीं है। ये भाग्य रेखा ने money triangle बनाया, बेहतरीन पैसा जीवन पर पानी की तरह आता है, बहुत आएगा। विदेशी दर से धन लाभ होता है, नो डाउट। ये भी कुछ आपके जमीन जायदाद से जुड़ा हुआ कार्य करेंगे, उसमें भी तरक्की मिलेगी। चंद्रमा बढ़िया है तो जीवन पर जब भी पैसे चाहिए आ ही जाते हैं, पैसे को लेकर दिक्कत नहीं है। तो ये था इनके तले का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद है लाइक कर दे, कमेंट कर, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप व्यक्तिगत रूप से मेरे साथ तरह का दिखा के सही जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।